उद्धैपूर से बड़ी खबर है आज से कॉंग्रेस के चिंतन शिवर का आगाज हो रहा है तो इस वक्त की ये बड़ी खबर आपके स्क्रीन्स पर आपको बता दे हैं कि उद्धैपूर में चिंतन शिवर का आज से आगाज हो रहा है कई कॉंग्रेसी दिगश निता इस कार तस्वीर है सामने आ चुकी है चिंतन शिवर की शुरुवात उदैपुर से हो चुकी है तो इस वक्त की ये बड़ी जानकारी तो इस खबर पर जादा अपडेट के साथ हमारे सम्वारता इस पर्श शुरुवात हो रही है सभी कॉंगरेसी निता एकजोट होते हुए नजर आ ये राहुल गांदी आगे इसमें बैटे हुए सचिन फाइलेट यहां पर मोजूद है दिपेंदर हुड़ा की बात करें जैराम रमेश की बात करें तो कॉंग्रेस कारेकरताओं का जो जमावड़ा है वो फिलाल यहां पर जो है लगा हुआ है तो ऐसे में जो तमाम कॉंग है इसमें बारा बज़े जो है आज आज उपचारिक रोप से जो चिंतिन फ्रीवर की शुरुवात है वो पूरी तरीके से जो होती भी जो है नजर आएगी सबसे पहले दो बज़े के आसपास कॉंग्रेस की जो अज्यक्षि है सोनिया गांदी उनका जो भाशन है वो होता किस तरीकेसे जो आशाज़ जो चिंत्न शिविर की रूप रोप zwle डेका ह। उदैपूर में कॉंग्रेश की तरफ से जो चिंतिन शिविर है वो फिलाल जो होता हुआ जो है नज़र आएगा और तमाम डिसकेशन यहाँ पर होते हो नज़र आएंगे कई सारे एजेंडे जो है इस बैठक के लिए जो है उदैपूर में जो चिंतिन शिविर है उचके और तमाम जो दो बोगिया है वो आज यहां पर पूरी तरीके से बुक की गई थी दिल्ली से उद्यपूर के लिए उद्यपूर में रेल के जरीये तमाम जो कॉंग्रेस के नेता है वो यहां पर पोशते वे जो है नजर आए फिलाल जंता टीवी सबसे पहले ग्राउंड पर पूरी तरीके से मौझूद है और फिर से अंगर हम रेलवे स्टेशन के यहां के तस्वीरे दिखाए तो यहां पर पूरी तरीके से जो तमाम कारे करता है वो आपको यहां पर देखने को मिलते वे जो है नजर आ रहे होंगे और यह तमाम कारे करता राहुल गांदी अपने उसकी आपचारिक रुप्टे जो शुरुवात है वो होती भी जो है नजर आएगी बिल्कुल इस परश क्योंकि जिस तरीकी से देखने को भी मिल रहा है जाप पर तमाम कारे करता होना बहुत विस्वागत भी किया है ऐसे में अभी और क्या कुछ तैयारिया देखने को मिल रही हैं क्या कुछ प्रोग्राम रहने वाले हैं उसके अपडेट जरूर दीजिए देखें बिल्कुल अगर इस बुदेखपुर चिंतन शिविर की बात करते हैं तो तीन दिन यह जो चिंतन शिविर है वो होता है नज़र आएगा पहले दिन कॉंग्रेस अध्यक्ष तोनिया गांधी की ओपनिक भाशन के साथ यह जो पूरा जो कारेकरम है उसकी शुरुआत जो होती भी नज़र आएगी और इसके बात के अगर कारेकरम की रूप रेखा की बात करते हैं दो दिन यानि आज दोपैर के और कल का पूरा दि इस पूरे चिंतिन शिवर के संदर में देश के एकोनोमिक हालात को लेकर देश में जो क्रिशी समंदी जो चीजे हैं उसके उसको लेकर राजनितिक जो एजेंडे हैं उसको लेकर इसके साथ-साथ जो सोशल एमपावर्मेंट होती है उसको लेकर तो अलग-अलग जो प्रस पर देखा जाएगा तो कॉंग्रेस किस तरीके से अपनी दो हजार चौबिस की जो राह है लोकसभा चुनाओ की वो आज निकालती जो है नजर आएगी वो काफी महत्पून रहेगा और उससे पहले अगर हम बात करें तो दो हजार तेईस में भी कई राज्यों में चुनाओ ह होने वाले है सेमी पाइनल के तौर पर उससे सीधे तोर पर देखा जाएगा तो कॉंग्रेस किस तरी क्या कुछ बदलाव कॉंग्रेस के अंदर खाने को मिलते नजर आ सकते हैं क्या एक लगती एक टिकट को लेकर महर यहां पर लगती नजर आ सकती है या पिर जो एक उसे पहले जो मजबूती की सिधिया उसमें पार्टी जो है नजर आए बिल्कुल इस पर देखिए दोजार चौविस की खास तोर पर तयारी की जा रही है साथी साथ पार्टी अपने आपको मजबूत करने की बात यहां पर कहती है लेकिन चिंतन शिवर से पहले यह देखन आप आ रही है क्या निताओं की बीच देखिए बिल्कुल कॉंगरे से चाहेगी कि आज जो आने वाले समान सुनाओं वहाँ पर एक जिसका दिखाने की कोशिश काई ना काई होती ही नजर आ और इसकी बानगी अमनी किस तरीके से देखी कि जो राजस्तान सरकार है उसमें जो मुख्यमंत्री अशोग गेल होता है वो यहाँ पर पूरी तरीके से मौर्चा समालते वे नजर आ रहे है और इसना अगर बात करते हैं रेलवे स्टेशन पर जो सचिन पाइलेट थे वो आज पहुशते वे नजर आ है राहूल गांदी की अगवानी जो है वो करते वे न सकता है उसके संदर में भी यह जो चिंतेन शिवरा वो काफी महत्पून आ जो है समझा जा रहा है तो ऐसे में गुडबाजी ना हो पार्टी एक जैसे रहे पार्टी जो मुद्य उठाती है वो तवाम नेता कही ना कही फोलो करते वे नजर आ है पार्टी महत्पून हो ना क कही ना कही पार्टी में जो है चलती वे नजर आती है तो ऐसे में अब साड़े चार सो के आसपास करीब नेता इस चिंतिन शिवर में जो है पहुंचते वे नजर आ रहे है और तवाम लोग यहाँ पर मन्थन करते वे नजर आएंगे कि किस तरीके से जो पार्टी है उसको क किस तरीके से मजबूत किया जा सके केंदर सरकार को किस तरीके से घेरा जा सके क्योंकि हर फ्रेंट किया बात करते हैं तो हर फ्रेंट पर जो है सरकार को घेरने की कोशिच जो है कॉंग्रेस कही न कही जो है करती वी नजर आ रही है चाहिए वो बेरोजगारी की बात की जाए या पिर अगर हम बात करें एकोनोमिक हालात की बात की जाए, देश की सुरक्षा की बात की जाए, रास्टवाद की बात की जाए, लेकिन उसका इतना असर देखने को नहीं मिलता है नजर आता है, और वो हमने देखा किस तरीके से जो पाँच राज्यों के चुनाव पिछले देखने को मिलता है नजर आता है, कॉंग्रेस के सामने जो राह है, वो बेहत मुश्किल कही न कहीं जो है, देखने को मिलती भी जो है, नजर आ रही है, और उस राह को कॉंग्रेस किस तरीके से दीरे-दीरे करके आसान करती भी नजर आ सकती है, उसी के संदर में अगर हम ब बात करें। बात करें। बात करें। बात करें। जो मन्थन है कॉंग्रेस करती वी नजर है ताकि इन कारे करता हो का मनोबल जो है भड़ा रहे और सोनिया गादी जो कॉंग्रेस के अंतरे मद्यक्षे उनकी तरफ से भी एक आ गया था कि जो पार्टी होती है पार्टी में जो विरोध करने का जो अधिकार है वह सबको होता है लेकिन पार्टी में विरोध कर जरिये कारे करता हो का मनोबल जो है ना टूटे इसका जो ध्यान है तमाम नेता हों को रखना ज़िये तो फिलाल मनोबल इन तमाम जो नेता हैं यहाँ पर पहुँचे हुए Ainust mismos इनका हाई देखने को मिलता हुआ जो है कि तमाम पूरे देश बर से करीब साड़े चार सो के आस पास जो कॉंग्रेस नेता है वो आज है उद्यपूर चिंतर शिवर के लिए पहुंचते वे जो है नजर आ रहा है इसमें तमाम राज्यों की आज जो चीजे हैं वो कई ना कई डिसक्शन होती है लेकिन सपर्च इसमे और पार्टी के लिए अपना कर्ज चुका है लेकिन जिस तरीके से 6 कमिट्यों के यहां पर गठन किया गया है तो जो मुद्धे निकलकर सामने आएंगे 2024 का जो चुनाव है वो उसी क्याधार पर लड़ने का फैसरा लिया जा सकता है कि या इस पर देखें बिल्कुल चिंतिन शिविर से जो मन्तन निकलेगा वही कही ना कहीं एज़ेंडा सेट करेगा कि कॉंग्रेस की राध 2024 के लिए किस तरीके से रहने वाली है क्या कुछ एज़ेंडे कॉंग्रेस 2024 में जो है उतर कर जो है जो है उतरती भी जो है नजर आएगी और कल क कॉंग्रेस प्रवक्ताओं की तरफ से एक लंबी चोड़ी प्रेस कॉंफरेंस जो है की गई थी एक वीडियो भी दिखाई गई थी जिसमें साफतवर पर बताया गया कि जो केंदर सरकार है वो हर मोर्चे पर कहीं नजर आ रही है चाहे वो जो रोजगार देने की बात हो लगातार बढ़ती वी नजर आ रही है महगाई लगातार जो है बढ़ती वी नजर आ रही है सब चीजों के दाम जो है वो लगातार जो है बढ़ते नजर आ रहे हैं इसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं आर्थिक रूप से देश किस तरीके से जो है मजबूत नहीं हो रह किया है वो लगातार जो है गिरता हुआ जो है नजर आ रहा है इसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं तो जो चीन जिस तरीके से जो घुस्पैट है वो करता हुआ नजर आता तो ये कुछ एजेंडे जो है इस चिंतन शिवर के लिए जब कल प्रेस कॉंफरेंस की गई तो तो आगे भी हम लोग आपसे अबबेट लेते रहेंगे तो फिलाल चिंतन शिवर की शुरूवात आज से हो रही है